आपका दिन का काम ज़्यादा है, जैसे आटा चक्की की बात करें तो लोग वहाँ पे वाटर पंप ज़रूर मिलेगा आपको, वहाँ पे फैन के लिए चाहिए या वहाँ पे। नमस्कार, मैं हूँ Purushotam Pandey, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में देखिए, यदि आपका आटा चक्की, गौशाला, factory, shop, food processing unit या स्मॉल इंडस्ट्री है तो वहाँ पे किस तरीके का solar panel system लगाएंगे, क्योंकि solar panel system जो है अलग-अलग इंडस्ट्री के लिए अलग-अलग तरह का लगता है। क्योंकि आप अपने घर में भी लगाना चाहते हैं तो वहाँ पे किस तरीके का solar panel system लगाएंगे, पूरी जानकारी मिलने वाली है इस वीडियो में। तो वीडियो को पहले से ही लाइक और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको, आज 5 जून है और आज पर्यावरण दिवस है, तो पर्यावरण दिवस की हार्दिक बधाई आपको। और साथ ही देखिए, पर्यावरण दिवस की बधाई नहीं, पर्यावरण किस तरीके से अच्छा रहे इसके लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ भी लगाना चाहिए जी। साथ ही साथ ग्लोबल वार्मिंग का जो अलार्म है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट चल रहा है, तो उसके लिए भी हमें पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाना पड़ेगा, 2 से 3 तो ज़रूर लगाएंगे। तो चलिए आरंभ करते हैं और सीधा टॉपिक पे आते हैं। सपोज़ देखिए, अभी के समय में लोग स्वरोजगार पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और ये जो मैं सॉल्यूशन बता रहा हूँ इन सब सारे, तो ये आप देखेंगे कि गांव में भी लोग इस तरीके का व्यवसाय कर रहे हैं और साथ में गांव अर्बन सिटी में भी कर रहे हैं। तो देखिए, सारे लोगों के लिए, जैसे कि जिनका कि आटा चक्की है, हाँ, गौ एक छोटा सा गौशाला है या बड़ा से बड़ा गौशाला है, ठीक है, इसके अलावा किसी चीज़ का फैक्ट्री है, ठीक है, किसी चीज़ का कुछ बनाते हैं, फैक्ट्री है, इसके अलावा यदि वो दुकान कर रहे हैं या शॉप है उनका, तो इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग यूनिट है या स्मॉल कुछ अलग तरह का इंडस्ट्री है, तो इन सब कैटेगरी में आप किसी भी कैटेगरी में आते हैं तो आपको कौन सा solar panel system लगाना चाहिए, क्योंकि solar panel आपको पता है 3-4 तरह के आते हैं। जी हाँ, 4 तरह का तो मैं ऐसे ही बता दूंगा। एक देखिए solar panel system होता है ऑन ग्रिड, जिसमें डायरेक्टली ग्रिड से कनेक्टेड होता है। दूसरा होता है off grid, जिसमें ग्रिड की रिक्वायरमेंट ही नहीं होती है, आप एक आत्मनिर्भर बन जाते हो बिजली बनाने के मामले में। दिन में आप डायरेक्टली solar panel से यूज करोगे, बैटरी चार्ज करोगे और रात में आपकी रिक्वायरमेंट वही सिस्टम फुलफिल करेगा। तो ये completely off grid solar panel system देता है। इसके अलावा हाइब्रिड होता है, जिसमें कि ग्रिड की कनेक्टिविटी यदि आ रही है उस जगह पे तो वो फैसिलिटी भी आपको मिल जाता है। साथ ही साथ आप एनर्जी स्टोरेज भी कर पाते हो अपने बैटरी बैंक में। तो ये 3 तरह का सॉल्यूशन होता है। और चौथे तरह का सॉल्यूशन ये होता है कि यदि आ, हमें दिन में ही काम करना है तो हम solar panel लगाएंगे और उसके साथ वीएफडी लगा देंगे और हम अपने वेबसाइट को उसी से लिंक करके अपना व्यवसाय करेंगे। इस तरीके का भी सॉल्यूशन होता है। आप देखिए मोटर इससे डायरेक्टली चल जाता है तो इसमें इन्वर्टर लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो ये चार तरह का सॉल्यूशन मेजरली वर्क करता है और इसमें एक तरह से समझ सकते हैं कि कौन सा इंडस्ट्री में कौन सा लगेगा। तो अब देखिए ये तो चार तरह का सॉल्यूशन मैंने बता दिया। अब इंडस्ट्री के हिसाब से जाएंगे तो देखिए जो इंडस्ट्री दिन दिन में काम करता है या दिन रात काम करता है तो उसके हिसाब से सॉल्यूशन चेंज होता है। जी हाँ जी बिल्कुल चेंज होता है। तो सपोज देखिए कि आपका दिन का काम ज़्यादा है, जैसे आटा चक्की की बात करें तो लोग वहाँ पे अपने गेहूँ अपने हैं, वहाँ पे दिन में ही जाते हैं और दिन में ही ज़्यादा से ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है वहाँ पे।
की पे जाते
तो वहाँ पे आप देखेंगे यदि हमारा मोटर पाँच एच पी का है, दस एच पी का है, पचास एच पी तक का भी है, तो यहाँ पे यदि हम उससे सिंक solar panel लगा दें और उसमें एक वीएफडी लगा दे तो हमारा काम दिन का पूरी तरीके से solar panel system पे ही चलेगा, हमें ग्रिड के कनेक्टिविटी चाहिए ही नहीं। तो यहाँ पे हम क्या सॉल्यूशन डिजाइन कर सकते हैं कि वीएफडी के थ्रू हम अपने solar panel लगा दें, देखिए आटा चक्की में। और इसी तरीके का यदि इंडस्ट्री है आपका कि जहाँ पे आप दिन दिन भर का काम करते हो, तो यहाँ पे आप सबसे यदि मोटर के साथ कर रहे हैं तो आपको सबसे बेस्ट है कि आप solar panel और वीएफडी के थ्रू चले जाओ, इसमें बहुत कम खर्चा आता है। जी हाँ बिल्कुल बहुत कम खर्चा आता है और आपकी सारी रिक्वायरमेंट जो है solar panel system जनरेट करके देता है। अब देखिए बहुत से ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पे दिन में भी काम चलता है, रात में भी काम चलता है। तो यहाँ पे यदि वहाँ पे ग्रिड की कनेक्टिविटी ज़्यादा महंगा पड़ रहा है तो वहाँ पे मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि off grid solar panel system लगाइए। जी हाँ बिल्कुल off grid solar panel system लगाइए, जहाँ पे कि आपका पूरा रिक्वायरमेंट जो है आपके फैक्ट्री का वो दिन में तो पूरा solar panel कर देगा, साथ ही बिजली को स्टोर भी कर लेगा। और उसके बाद जब रात में आप काम करोगे तो यहाँ जो बैटरी में आपने स्टोर किया था इलेक्ट्रिसिटी, उससे आप यूज कर लोगे। तो इस तरीके से आप सोच सकते हो। और इवन कि उसके बाद ना यदि ग्रिड की कनेक्टिविटी रखने की भी ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, अकॉर्डिंग टू your load आप solar panel system लगाओ और वहाँ पे पूरे मज़े से आप solar panel system का मज़ा लो इलेक्ट्रिसिटी के लिए। तो ये सबसे बेहतर हुआ ना, बिल्कुल हुआ। और इसमें क्या है कि आपको ग्रिड का जो एक्स्ट्रा आपको भरना पड़ता है, बिजली का बिल भरना पड़ता है, उससे आप बच जाओगे। Solar panel system एक बार जब लगाया तो ये लगभग पच्चीस से तीस साल चलने वाला है, तीस साल की वारंटी भी आ जाती है। और इसमें जितना भी खर्चा आता है ना वो लगभग तीन से चार साल में रिकवर कर देता है। जी हाँ, आरओआई निकाल के दे देता है। तो आप समझिए कि चार साल में मेरा पैसा वापस आ गया, उसके बाद मैं छब्बीस साल तक फ्री के मज़े लूँगा और उसके बाद भी ये चलते रहता है। जी हाँ, उसके बाद भी चलते रहता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए बात करते हैं गौशाला को।
अब जब एक कोई गौशाला बनाता है ना, तो वहाँ पे दिन रात दोनों के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, बिल्कुल चाहिए। तो अभी गौशाला में ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन वहाँ पे वाटर पंप ज़रूर मिलेगा आपको, वहाँ पे फ़ैन के लिए चाहिए, या वहाँ पे जो मेंटेनेंस के लिए लोग रहते हैं, यानी गौशाला को ऑपरेट करने के लिए जो लोग रहते हैं, उनको भी तो इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट होगी ना, तो उनके लिए लोड चाहिए। तो आप समझिए पाँच से दस किलो वाट का आपने डिपेंड करता है कि आपके यहाँ पे कितने लोग हैं और किस तरीके का काम है। इवन कि आप यदि देखो वहाँ पे आज के समय में ए टू घी निकालने का काम होता है गौशाला पे ही, तो वहाँ पे क्या मोटर से भी लोग आजकल उसका प्रोसेसिंग करते हैं, तो वहाँ पे आपको मोटर से ऑपरेट करने वाला करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो वो भी आप solar panel के थ्रू कर सकते हो। तो यहाँ पे गौशाला में, खास करके गौशाला में जहाँ पे इस तरीके का रिक्वायरमेंट होता है ना, वहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप जो है बिल्कुल off grid solar panel system लिए, बिल्कुल off grid solar panel system ले, जिसमें कि ग्रिड की कनेक्टिविटी रखने की ज़रूरत ही नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल ग्रिड की कनेक्टिविटी रखने की ज़रूरत नहीं है। आपका solar panel, आपका बैटरी सिस्टम आपकी सारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करेगा और आपके गौशाला के हर एक नीड को वहाँ से पूरी तरीके से फुलफिल करेगा। तो यहाँ पे यदि off grid solar panel system आप लगाते हैं गौशाला जैसे जगहों पे, तो आपके लिए पूरा तरह से चलेगा। और फैक्ट्री में यदि दिन में चलता है, रात में चलता है, दिन में यदि चलता है तो वहाँ ऑन ग्रिड भी आप प्रीफर कर सकते हैं, या मोटर है या सारी तरह की रिक्वायरमेंट करना है तो वहाँ पे बिल्कुल solar panel सफिशियंट है। रात में भी चलता है तो वहाँ पे हाइब्रिड सॉल्यूशन डिजाइन करवा सकते हैं। तो इस तरीके से नीड के अकॉर्डिंग ना solar panel system वेरी करता है। जी हाँ, वेरी करता है और इसके अकॉर्डिंग ही आप सजेस्ट कर सकते हो। यदि किस कोई इस वीडियो के माध्यम से आ, अपने व्यवसाय में इस तरीके के चीज़ों को इम्प्लीमेंट करें ना, तो वो बहुत अच्छा रहेगा। आप एक बढ़िया solar panel system अपने कस्टमर को सजेस्ट कर पाओगे। तो इस तरीके से आप चूज कर सकते हो। अब देखिए शॉप है तो शॉप भी मैक्सिमम जो है दिन में भी चलता है, रात में भी चलता है। तो वहाँ पे यदि थोड़े से बैकअप के साथ आप solar panel system ले लो तो आपका दिन का सारी रिक्वायरमेंट फुलफिल कर रहा है solar panel, और रात के लिए भी स्टोरेज हो जाएगा। तो वहाँ पे off grid solar panel system भी चल सकता है, ऑन ग्रिड भी चल सकता है, दोनों तरह की सिस्टम चल सकती है। समझ रहे हैं ना बात को? इवन की फूड प्रोसेसिंग यूनिट है, यदि दिन में चलता है तो आप solar panel system पे जा सकते हो, रात में भी चलता है तो off grid solar panel system के साथ चल सक-, सकते हो। और इवन कि वहाँ पे बिजली की कनेक्टिविटी ही नहीं है तो वहाँ पे off grid solar panel system के लिए जा सकते हो। और फूड प्रोसेसिंग यूनिट यदि आपका इवन की जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी आ रही है वहाँ पे है तो ऑन ग्रिड भी वहाँ पे अच्छा काम कर सकता है। लाइक कि बिजली भी आपको पूरी तरीके का देगा और साथ ही ग्रिड में भी जमा होगा। तो जहाँ पे नेट मीटरिंग की सुविधा अवेलेबल है वहाँ तो बड़ा बड़ा अच्छा सरप्लस हुआ तो वहाँ से हम ले पाएंगे रात में और वो सबलेट हो जाएगा, वो एक तरह से इक्वल होगा, रिकनसाइल होगा और तब हमारे बिल में शो होगा। तो इस तरीके का सॉल्यूशन आप प्रीफर कर सकते हो अपने यूसेज के अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं स्मॉल इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे इंडस्ट्री आ जाती है जहाँ पे दिन में भी काम चलता है, रात में भी काम चलता है, तो वहाँ पे भी इसी तरीके से बिजली के अवेलेबिलिटी के हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो। बिजली नहीं है तो off grid में ही जाना पड़ेगा, बिजली है तो हमारे पास दोनों चॉइस है, लाइक ऑन ग्रिड भी जा सकते हैं और हाइब्रिड भी जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप डिज़ाइन कर सकते हो और तब यदि इस तरीके से आप डिज़ाइन करोगे ना तो आपके कस्टमर के लिए भी बेनिफिशियल होगा। नहीं तो कहीं पे भी कोई सॉल्यूशन यदि आपने सजेस्ट कर दिया या कोई भी सॉल्यूशन आपने ले लिया तो वो एक ना जी का जंजाल बन जाता है। जी हाँ, solar panel system जिस तरीके से लगना चाहिए उस तरीके से वहाँ पे नहीं लगता है। तो ये आपको सोचना पड़ेगा और इस तरीके से सॉल्यूशन को ना देना पड़ेगा अपने कस्टमर के लिए। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट को देखते रहने के लिए चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।